हाँ जी, आज हम चैप्टर थ्री करेंगे। एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन है, class nine Balochistan board Quetta की बुक का। क्वेश्चन नंबर थ्री इसका है simplify and write in scientific notation. हमने इसको क्या करना है, scientificnotation में लिखना है। पहला पार्ट इसका है four point six eight into ten की power eleven divided by two into ten की पावर माइनस टेन। अच्छा, इन क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आज आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, एंड तक ज़रूर देखना है, ठीक है, ताकि आपको समझ आए कि इस तरह के क्वेश्चंस को आपने कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसका पहला पार्ट जो है उसको हम पहले सॉल्व करने लगते हैं। फोर पॉइंट सिक्स एट है। अब यहाँ पे देखें, सबसे पहले फोर अलेवन है और यहाँ पे पॉइंट हटाकर यहाँ पर वन और दो जीरो लगा देंगे और नीचे आ गया टू इंटू टेन की पावर माइनस टेन, ठीक है। तो ये आ गया four four sixty eight divide by ten की पावर टू इंटू टेन की power eleven divided by two into ten की पावर माइनस टेन, ठीक है। अब ये आ जाएगा four sixty eight into ten की पावर अलेवन, ये ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा और टू इंटू टेन की पावर माइनस टेन, ठीक है। बेसिस सेम है तो इस वजह से डिवाइड में हो तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाती हैं। अब इनको हम कट कर लेते हैं। कट करेंगे तो फोर सिक्सटी एट को जब मैंने टू पे डिवाइड किया है तो इसका आंसर आया है two thirty four. Two thirty four into ten की पावर अलेवन में से मैंने टू को सब्ट्रैक्ट किया है तो ये आ गया नाइन इंटू ये आ गया वन इंटू टेन की पावर माइनस टेन। अब ये two thirty four into ten की power nine plus ten, two thirty four into ten की पावर नाइनटीन। अब ये आ गया two point three four into ten की पावर, पॉइंट के बाद यहाँ पर दो हैं और ये टेन की power nineteen, two point three four into ten की पावर टू प्लस नाइनटीन, तो ये आ गया two point three four into ten की पावर नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या किया है कि इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, ठीक है। एक दफ़ा फिर देख लें कि आपने क्या करना है, जो पॉइंट वाला है पॉइंट को उठा के उसकी जगह आपने वन लगाना है और आगे जितने नंबर होंगे उतने जीरो लगा लेने हैं, ठीक है। फिर इन दोनों को आपस में हमने सॉल्व किया है। सॉल्व करने के बाद जिसकी कटिंग होती है कटिंग की है, सिंप्लीफाई किया और सिंप्लीफाई करने के बाद आपने इसको scientificnotation फॉर्म में लिखना है, ठीक है। अब इसका जो पार्ट टू है वो देखें क्या है, सेवन पॉइंट टू सिक्स है, इधर आ जाएगा hundred into seven into ten की power minus seven divided by three into ten की पावर माइनस फोर। तो seven twenty six into seven into ten की पावर माइनस सेवन और ये टेन की पावर टू आ गया और ये थ्री इंटू टेन की power minus four. Twenty six into seven into ten की power minus four minus seven minus two और ये आ गया थ्री इंटू टेन की पावर माइनस फोर। तो सेवन ट्वेंटी सिक्स को मैंने सेवन से मल्टीप्लाई करना है।
तो ये आपके पास आ गया जी five zero eight two into ten की power seven eight nine minus nine और ये थ्री इंटू टेन की पावर माइनस फोर। अब इसको थ्री पे डिवाइड कर देती हूँ तो ये आ जाएगा one six nine four into ten की power minus nine plus four. Nine में से फोर को सब्ट्रैक्ट करना है, four five six seven eight nine, तो ये आ गया one six nine four ten की पावर माइनस फाइव। साइंटिफिक में लिखते हैं, यहाँ पॉइंट आएगा one point six nine four into ten की पावर वन टू थ्री है, यहाँ थ्री लिखते हैं, टेन की पावर माइनस फाइव। अब one point six nine four into ten की पावर थ्री माइनस फाइव, तो ये one point six nine four into ten की पावर माइनस टू आ जाएगा और यही इसका आंसर है। ठीक है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल। जस्ट आपने क्या करना है कि आराम से इसको तसल्ली के साथ सॉल्व करना है और इसके देखते जाना है स्टेप को। ठीक है, अब यहाँ पे देखें नाइन पॉइंट सिक्स थ्री है, पहले ये पॉइंट हटाएंगे वन और आगे दो जीरो लगा देंगे, इंटू टेन की पावर नाइन है और नीचे आ गया सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। ठीक है, अब ये आ जाएगा नाइन सिक्सटी थ्री इन यहाँ पर टेन की पावर टू इंटू टेन की पावर नाइन और ये आ गया सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। तो ये nine sixty three into ten की पावर नाइन माइनस टू और ये आ गया सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। अब नाइन सिक्सटी थ्री अभी उसी तरह लिखते हैं, नाइन सिक्सटी थ्री ये टेन की पावर नाइन में से टू निकालेंगे तो सेवन आ गया और ये आ गया सिक्स इंटू टेन की power minus five. Nine sixty three को आपने सिक्स पे डिवाइड करना है तो ये आ गया one six zero point five into ten की पावर सेवन प्लस फाइव, तो ये one six zero point five into ten की power seven eight nine ten eleven twelve, तो ये ट्वेल्व आ गया। ठीक है, अब आपने क्या करना है कि यहाँ पर पॉइंट लिख के आना है। ठीक है, तो आप क्या लिखोगे <coughs> one point six zero five into ten की पावर टू मल्टीप्लाई टेन की पावर ट्वेल्व, तो one point six zero five into ten की पावर फोर्टीन आ जाएगा। ठीक है, अच्छा अब आपने क्या करना है, चौथा क्वेश्चन इसका करना है four point nine into ten की power seven plus four point eight into ten की पावर सिक्स। आपने क्या करना है, फोर पॉइंट नाइन है, यहाँ पर आ गया टेन, यहाँ पे टेन की पावर सेवन प्लस यहाँ पर फोर पॉइंट एट है, यहाँ पे आ गया टेन और यहाँ पे आ गया टेन की power six. Forty nine into ten की power seven minus one plus forty eight into ten की power six minus one power six और plus forty eight into ten की पावर फाइव। इन दोनों में से आपके पास टेन की पावर फाइव छोटा ये बाहर आ गया, अंदर आ गया four forty nine multiply ten ten और प्लस फोर्टी एट। ठीक है, तो ये टेन की पावर फाइव और ये आ गया four ninety plus forty eight. अब आपने क्या करना है, फोर नाइन्टी और फोर्टी एट को और फोर्टी एट को जमा कर देना है। तो ये आपके पास five three eight into ten की पावर फाइव आ गया। अब यहाँ पर पॉइंट लगाते हैं five point three eight into ten की पावर। अब जब आपने पॉइंट लगाना है तो टेन की पावर आगे आएगी, और अगर पॉइंट को ख़त्म करना है जैसे ये, तो फिर हम डिवाइड में लिखते हैं, ठीक है। ये पॉइंट यहाँ पर है तो वन और टू है, तो यहाँ पे टू लिखेंगे इंटू टेन की पावर फाइव। तो ये आ गया five point three eight into ten की power two plus five, basis same है, पावर ऐड हो गई, ठीक है। तो ये आ जाएगा five point three eight into ten की पावर सेवन, ठीक है। अब मैं इसका लास्ट पार्ट सॉल्व करने लगी हूँ। उसको सॉल्व करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अब तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें। और इसके अलावा मुझे इंस्टा और Facebook पर भी और टिकटॉक पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। हाँ जी, आप क्वेश्चन नंबर फाइव हमने इसका करना है, six point three into ten की power four multiply four point six into ten की पावर फाइव। तो आपने सबसे पहले क्या करना है, पॉइंट को ख़त्म करना है। तो ये टेन आ गया इंटू टेन की पावर फोर प्लस ये फोर पॉइंट सिक्स और इसको हटा के ये टेन इंटू टेन की पावर फाइव। तो ये आ गया सिक्सटी थ्री इंटू टेन की पावर फोर माइनस वन और ये फोर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव माइनस वन। तो ये आ गया सिक्सटी थ्री इंटू टेन की पावर थ्री और ये फोर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर फोर। अब ये सिक्सटी थ्री है, आगे इसकी three zero one two three लगा देंगे, ठीक है। और ये फोर्टी सिक्स है और इसके आगे one two three four zero लगा देंगे। अब आपने क्या करना है, six three one two three यानी कि सिक्सटी थ्री थाउजेंड को और four six zero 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 को, इन दोनों को ऐड कर देना है। तो ये आ गया five two three one two three zero, ठीक है। यहाँ पर इसका रेफरेंस पॉइंट होता है two point five point two three into ten की power one two three four five, तो ये फाइव आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपने इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन है, जस्ट आपको इसकी सिंप्लीफिकेशन आनी चाहिए और फिर इसको scientificnotation में आ, लिखना आना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा कोई भी आपको कंफ्यूजन हो इस टॉपिक में तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं या आप मुझे Facebook पर भी मैसेज कर सकते हैं, तो वहाँ पर भी मैं आपकी कन्फ्यूजन को ज़रूर दूर करूँगी। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आपसे रिक्वेस्ट है इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।